आपकी Shweta ma'am, MS academy secondary school Ajmer से। बच्चों, यूट्यूब पर यदि आप मेरी वीडियोस के द्वारा स्टडी करना चाहते हैं तो सर्च करें chemistry by Shweta ma'am. Chemistry by Shweta ma'am बच्चों ये चैनल का नाम है। इस चैनल पर मिलता है आपको फिजिक्स, केमिस्ट्री एंड बायोलॉजी के वीडियो, साथ ही आपको यहाँ पर नीट प्रिपरेशन के अकॉर्डिंग वीडियोस भी मिल जाएंगे। बच्चों हमारा चैप्टर चल रहा है class 10th का chapter 9 Heredity and evolution और पार्ट फर्स्ट इसमें हमने स्टडी कर लिया है। आज हम स्टडी करने जा रहे हैं पार्ट सेकेंड। तो बच्चों पिछले वीडियो में हमने बहुत सारे टॉपिक स्टडी किए थे और मैंने आपको बताया था कि नेक्स्ट टॉपिक हमारा होगा Mendel's biography. तो नेक्स्ट टॉपिक से स्टार्ट करते हैं Mendel's biography से। देखिए बच्चों, मेंडल एक जो ये नाम है, है ना, इनका पूरा नाम है ग्रेगर जॉन मेंडल। ये कोई ऐसे वैसे व्यक्ति नहीं है, बल्कि एक बहुत ही मतलब क्या कहा जाए उनको, साइंस के स्टूडेंट इनको बहुत ही सम्मानपूर्वक देखते हैं, ठीक है। तो एक काफ़ी नॉलेज वाले और जिन्होंने काफ़ी सेक्रीफाइस किया ऐसे साइंटिस्ट हैं हमारे। साइंटिस्ट भी नहीं है, एक जनरल एक आदमी थे जिन्होंने ये सारी चीज़ें एक्सपेरिमेंट किया है, ठीक है। उनका नाम है मेंडल्स। उनकी ही बायोग्राफी हम देखने जा रहे हैं। तो मेंडल का जन्म हुआ 22 जुलाई 1822 को, ठीक है। यहाँ पर लिखा हुआ है 22 जुलाई 1822 को इनका जन्म हुआ। और इनका जन्म होना मतलब धरती पर इनका आना एक साइंस के फील्ड में साइंस के स्टूडेंट्स के लिए एक वरदान से कम नहीं है, ठीक है। उन्होंने बहुत कुछ हमको इस तरीके की चीज़ें बताई हैं। और जन्म इनका कहाँ हुआ था? ऑस्ट्रिया के ब्रून शहर में इनका जन्म हुआ था। और ये जो थे ये क्या थे? He was Austrian monk. Austrian monk थे, मतलब कि जो चर्च में जो पुजारी होते हैं, जो पूजा करवाते हैं, फादर होते हैं ना जो पूजा करवाते हैं, वो ये थे, ठीक है। उसके बाद educated at the University of Vienna, ठीक है। इन्होंने यूनिवर्सिटी से स्टडी किया और साइंस और मैथ्स की स्टडी किया, क्योंकि इनको साइंस और मैथ्स में बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्ट था, ठीक है। ये साइंस और मैथ्स से को लेकर के, इन सब्जेक्ट्स को लेकर के ही आगे बढ़ना चाहते थे। तो साइंस और मैथ्स में इनको काफ़ी इंटरेस्ट था, इस वजह से ये एडुकेटेड हुए थे यूनिवर्सिटी वियना से, ठीक है। इन 1856 टू 57 ये वो ईयर है जब इन्होंने स्टार्ट किया अपना एक्सपेरिमेंट। ये जो पूरा आप पढ़ेंगे, है ना, मैंने आपको पिछले वीडियो में बताया था Heredity के बारे में, तो पूरा जो ये Heredity के बाद का पूरा जो कॉन्सेप्ट है उसका इन्होंने स्टडी करना शुरू किया 56-57 में, ठीक है। तो इन्होंने एक्सपेरिमेंट के लिए लिया था पी प्लांट, यानी कि मटर का पौधा लिया था, जिसका बोटेनिकल नेम होता है पाइसम सैटाइवम, ठीक है। अब थोड़ी सी और चीज़ें समझ लेते हैं। इनकी बायोग्राफी अगर हम देखें तो बहुत ही ज़्यादा और भी चीज़ें हैं बीच में, मतलब इनके जो ये चाहते थे वो कर नहीं पाए। फिर ऑस्ट्रिया के मतलब यहाँ पर ये मॉन्क बन गए थे, फादर का काम करते थे, बट अपना इंटरेस्ट जो उनका था ना वो साइंस और मैथ्स में था। बेचारे जैसे होता है ना कि अपना सब्जेक्ट है, चाहता तो ये था। बहुत सारे ऐसे स्टूडेंट आज भी हैं जो कि उनका एक ये रहता है कि मैं इस सब्जेक्ट को लेकर के ये करना चाहता हूँ, बट अनफॉर्चुनेटली कुछ ऐसा सिचुएशन हो जाता है कि वो अपने एम को, अपने टारगेट को नहीं पा पाते हैं। लेकिन अपने टारगेट को नहीं पाने का मतलब ये नहीं है कि वो अपने टारगेट को भूल जाएंगे, ऐसा नहीं है। वो पूरी लाइफ उसमें ही जीना चाहते हैं, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल, आपने दंगल मूवी देखा है। दंगल मूवी में जो गीता बबीता के फादर थे वो जिस ऊंचाई तक जाना चाहते थे रेसलिंग के थ्रू नहीं जा पाए, लेकिन वो किस तरीके से वहाँ पर दिखाया गया कि ये क्या चाह थी और नहीं जा पाए थे, तो वो ढूंढ रहे थे कि कैसे मैं उस चीज़ को मैं नहीं पा सका तो उस चीज़ को कैसे मतलब अपने संतानों के थ्रू वहाँ पर पहुँचूँ, है ना। तो वो एक जो कुछ कर दिखाने की जो चाह होती है, ठीक है। इनका भी वैसे ही कुछ इंटरेस्ट था मैथ्स और साइंस में, बट ये वो चीज़ जो ये चाहते थे वो कर नहीं पाए, तो मॉन्क बन गए थे, फादर बन गए थे। तो चर्च में ये फादर का काम करते थे, बट इंटरेस्ट तो उसी चीज़ में था। फिर इन्होंने क्या किया कि उस जो चर्च था उसके पीछे एक गार्डन था, जगह थी, और वहाँ इन्होंने बहुत सारे प्लांटेशन किए। इनका प्लांट में भी काफ़ी इंटरेस्ट था, ठीक है। तो उन्होंने वहाँ पर बहुत सारा प्लांटेशन किया, काफ़ी बहुत अलग अलग तरीके के उन्होंने पौधे लगाए, और पौधों को लगाते हुए, और उसमें मटर का पौधा भी लगा हुआ था, गार्डन पी भी उन्होंने लगा रखा था। और एक्सपेरिमेंट जो वहाँ पर, वो जब पौधे उगते थे तो वो पौधों को देखते थे। अचानक देखते देखते उनके माइंड में कुछ क्वेश्चंस ने खटखट किया, ठीक है। मतलब उनके माइंड में कुछ स्ट्राइक हुआ कि वो प्लांट्स को देख रहे थे ना, तो प्लांट्स के जनरेशन को देख रहे थे कि अच्छा इस प्लांट्स के मतलब मम्मी डैडी, इस प्लांट्स के पेरेंट्स ये थे तो उनके बच्चे ये हुए, ठीक है। और फिर इन बच्चों में ये कैरेक्टर चेंज कैसे हो गया, ठीक है। इस तरीके से कई जनरेशन वो प्लांट्स को उन्होंने प्लांटेशन कर रखा था, तो उन प्लांट को बहुत ध्यान से वो देखते थे और उनको बहुत सारे कैरेक्टर में चेंजेस भी मिलता था, ठीक है। अब साइंस के स्टूडेंट तो थे ही, तो साइंस के स्टूडेंट का तो होता ही है ना कि क्वेश्चन पूछना, ठीक है, कि ये चीज़ हो रहा है तो ये क्यों हो रहा है। ये एक साइंस का स्टूडेंट जो होता है वो हमेशा इन्हीं चीज़ों को केवल कह दिया गया कि ऐसा होता है और उसको मान लिया कि अच्छा ऐसा होता है, ऐसा नहीं होता है ना। ऐसा साइंस के स्टूडेंट्स के साथ नहीं होता। वो सोचते हैं, पूछते हैं कि ऐसा होता है तो क्यों होता है। तो इनका भी साइंस में इंटरेस्ट था काफ़ी ज़्यादा, तो इन्होंने, इनके दिमाग में भी ये आने लगा कि ये क्यों हो रहा है, ठीक है। फिर इन्होंने अब वो चीज़ें, ये जो क्वेश्चन होता है ना वो सोने नहीं देता। अब ये सोते भी थे ना तो इनके दिमाग में यही चीज़ घूमता रहता था, यही क्वेश्चंस बार बार आता था कि ये कैसे हुआ होगा, क्या हुआ होगा ऐसा, ठीक है। ये चीज़ें उनको बेचैन करती थी। उनका एक वो जो बेचैनी थी, अब उस बेचैनी ने एक एक्सपेरिमेंट का रूप ले लिया, ठीक है। वो अब एक्सपेरिमेंट, उन्होंने सोचा कि नहीं मैं करके देखूंगा कि ये चीज़ क्यों हो रहा है, इसके रिजल्ट तक पहुंचूंगा, ठीक है, तह तक पहुंचूंगा कि ऐसा क्यों हो रहा है। तो उन्होंने एक्सपेरिमेंट करना शुरू किया, ठीक है। कब शुरू किया? 57, 50, 56, 57, 1856, 57 के बीच में इन्होंने एक्सपेरिमेंट करना शुरू किया। और एक्सपेरिमेंट के लिए उनके गार्डन में बहुत सारे प्लांट थे, लेकिन इन्होंने क्या सेलेक्ट किया, इन्होंने उसमें से पी प्लांट सेलेक्ट किया, स्पाइसम सटाइवम को। अब इन्होंने मटर का पौधा ही क्यों सेलेक्ट किया, ये एक क्वेश्चन आता है, ठीक है। तो उसके बारे में हम बात करेंगे इसी चैप्टर में आगे बात करेंगे कि उन्होंने मटर का पौधा ही सेलेक्ट क्यों किया, और बाकायदा एग्जाम में भी ये क्वेश्चन आता है, ठीक है। तो इन्होंने बहुत सोच समझ करके, बहुत दिमाग लगाकर इन्होंने मटर का पौधा सेलेक्ट किया कि एक्सपेरिमेंट तो मैं करूंगा, रिजल्ट मैं ढूंढ करके रहूंगा कि ऐसा क्यों हो रहा है, ये क्वेश्चन का आंसर मैं ढूंढ के रहूंगा, लेकिन इसके लिए एक्सपेरिमेंट के लिए मैं क्या करूंगा, मैं पी प्लांट को सेलेक्ट करता हूं, ठीक है। तो उन्होंने मटर के पौधे यानी कि पाइसम सैटाइवम को उन्होंने सेलेक्ट किया, ठीक है। और उसके बाद वो एक्सपेरिमेंट करते गए करते गए करते गए, बहुत सारा उन्होंने एक्सपेरिमेंट किया, रिजल्ट निकाला, ठीक है। अच्छा, जब वो एक्सपेरिमेंट कर रहे थे तो उन्होंने जो भी अपना एक्सपेरिमेंट किया, उन एक्सपेरिमेंट को उन्होंने, चूंकि ये इनका मैथ्स में भी इंटरेस्ट था, तो उन एक्सपेरिमेंट को इन्होंने एक मैथमेटिकल वे देने की कोशिश की जिससे कि बात को समझाना आसान हो जाए, ठीक है। मतलब एक मैथमेटिकल ढंग से कैसे क्रॉस करवाएंगे, एक फॉर्मूले के तौर पे उन्होंने अपने बातों को, अपने पूरे एक्सपेरिमेंट को समझाने की कोशिश की। लेकिन ये चीज़ उनके लिए कहीं उस टाइम में ये उनके लिए सही नहीं हुआ। अब वो जो समझाना चाह रहे थे कि मैथमेटिकल ढंग से एक्सपेरिमेंट को समझाना चाह रहे थे, तो इनकी बातों को ज़्यादा फोकस नहीं किया गया और लोगों को ज़्यादा समझ में नहीं आया कि क्या कर रहे हैं आप, ये सब क्रॉस क्रॉस कर रहे हैं ना, तो ये ज़्यादा समझ में नहीं आया, ठीक है। उसी टाइम में, उसी समय में एक दूसरे साइंटिस्ट थे डार्विन, चार्ल्स डार्विन। तो चार्ल्स डार्विन भी कुछ इवोल्यूशन पर अपना वहाँ पर भी वो अपने पोस्टुलेट्स दे रहे थे, कुछ विचार दे रहे थे, उनकी बातें लोगों को समझ में ज़्यादा आया, ठीक है। मतलब इन्होंने अपना एक्सपेरिमेंट किया, उसको मैथमेटिकल रूप दिया, तो इस वजह से लोगों को समझ में कम आया, इधर ध्यान कम गया, सबका ध्यान डाइवर्ट हो गया किधर, चार्ल्स डार्विन की तरफ, ठीक है। तो इन्होंने अपने एक्सपेरिमेंट को बताने की बहुत कोशिश की, कई मैगजीन में इन्होंने निकलवाया कि मैंने ये ये चीज़ें किया है, ये मुझे रिजल्ट मिला है, ठीक है ना, मैंने ये जानकारियाँ ली हैं, बट उस जानकारियों को वो लोगों तक पहुंचा नहीं पाए, ठीक है। और लेकिन ये अपना एक्सपेरिमेंट इन्होंने जारी रखा और काफ़ी ज़बरदस्त एक्सपेरिमेंट था इनका। उनकी डेथ हो गया इनका 6 जनवरी 1884 में इनका डेथ हो गया। मरने के बाद इनकी मृत्यु हो गई। ये समझाते रहे, लोगों से अपील करते रहे कि भाई एक बार ध्यान करो, देखो, लेकिन किसी ने देखा नहीं, किसी का ध्यान इनके एक्सपेरिमेंट पर गया नहीं। उसके बाद इनके डेथ के 16 इयर्स के बाद, है ना, 16 साल के बाद उन्हीं वही क्वेश्चंस कुछ अन्य साइंटिस्ट के दिमाग में भी स्ट्राइक किया, जिसमें कि ह्यूगो डी व्रीज भी थे, ठीक है। तो कुछ अन्य साइंटिस्ट के दिमाग में भी ये क्वेश्चंस स्ट्राइक हुआ, तो उनका ध्यान गया कि अच्छा, पहले भी 16 साल पहले भी कोई थे जिन्होंने, और ये बहुत ही कोई रिच फैमिली से बिलोंग नहीं करते थे ग्रेगर जॉन मेंडल, एक सामान्य फैमिली से बिलोंग करते थे, ठीक है। तो और कोई बहुत बड़े साइंटिस्ट भी नहीं थे, लेकिन साइंटिस्ट बन गए, है ना, एक्सपेरिमेंट कर करके। तो उसके बाद जो दूसरे साइंटिस्ट आए, तीन साइंटिस्ट आए थे जिनमें से एक ह्यूगो डिव्रीज भी थे। 16 साल के बाद उनके माइंड में भी जब क्वेश्चन आया तो उन्होंने ग्रेगर जॉन मेंडल के का जो एक्सपेरिमेंट था उसको खंगालना शुरू किया, यानी कि उसका वापस से रीडिस्कवर किया गया, ठीक है, वापस से डिस्कवरी की गई। लेकिन डिस्कवरी करने में ज़्यादा एफर्ट नहीं लगाना था, जो ग्रेगर जॉन मेंडल बोल रहे थे उसी को केवल पढ़ा जा रहा था और पढ़ने के बाद उसी को वापस करके देखा जा रहा था कि क्या जो बोल रहे हैं वो सही है या गलत है, ठीक है, तो उसी को वापस से देखा जा रहा था, तो रीडिस्कवर्ड किया गया, ठीक है। तो इस तरीके से 16 साल बाद, है ना, अब आप 16 ईयर लगाइए, 1884, है ना, उनका डेथ हो गया था, और इसके 16 साल बाद कौन सा ईयर होगा, 1900। तो 1900 में इनका रीडिस्कवर्ड वापस से स्टार्ट हुआ था, ठीक है, आफ्टर 34 ईयर्स। लेकिन डिस्कवर करते करते भी 16 साल लग गए, ठीक है, रीडिस्कवर में भी 16 साल लग गए। तो 16 साल के बाद जब सारी चीज़ें पूरा रीडिस्कवर हो गया तो ये पता पड़ा कि जो कुछ ग्रेगर जॉन मेंडल कह रहे थे पहले, वो सारी बातें क्या हैं, एग्जैक्टली वही है, बिल्कुल सही है ना। उसमें मतलब सारा कुछ, बहुत कुछ उन्होंने बता दिया, हालांकि उसमें थोड़े बहुत कुछ चेंजेस भी किए गए, कुछ मॉडिफिकेशन किया गया बाद में, लेकिन अभी रिडिस्कवर में ये पता पड़ा कि जो उन्होंने बताया था ग्रेगर जॉन मेंडल ने, वो चीज़ें काफ़ी हद तक सही हैं, ठीक है ना, और बहुत कुछ, काफ़ी कुछ, बहुत जानकारियाँ उन्होंने दिया है ग्रेगर जॉन मेंडल ने। तो 34 इयर्स के बाद, है ना, 16 साल के बाद तो एक्सपेरिमेंट स्टार्ट हुआ, फिर 16 साल लग गए उसको रिडिस्कवर करने में, तो कुल टोटल 34 इयर्स के बाद, इनके डेथ के 34 इयर्स के बाद जब ये चीज़ बिल्कुल प्रूफ हो गया कि इन्होंने जो कुछ भी बताया था बिल्कुल वैसा ही है, तो इनके डेथ के बाद उन साइंटिस्ट को इनके काम के लिए नोबेल प्राइज़ दिया गया। यानी कि ये पहले ऐसे साइंटिस्ट हैं जिनको मरने के बाद, मरने के 34 साल बाद इनके काम को नोबेल प्राइज दिया गया। और लेकिन चूंकि सारा एक्सपेरिमेंट इनका ही था, जिनको देख देख करके केवल कॉपी करके उसी को रीडिस्कवर किया गया था, इसलिए उन साइंटिस्ट ने भी पूरा ऑनर, सम्मान दिया और उसका पूरा क्रेडिट ग्रेगर जॉन मेंडल को ही दिया। तो इस वजह से मेंडल को बोला गया कि मेंडल क्या है, फादर ऑफ the genetics, है ना। ये पूरा स्टडी जो उन्होंने किया था उसको जेनेटिक्स टर्म बोला गया था, बैटसन ने बोला था, और इसका पूरा क्रेडिट किसको दिया गया, ग्रेगर जॉन मेंडल को। तो ग्रेगर जॉन मेंडल को बोला गया कि ग्रेगर जॉन मेंडल क्या है, जेनेटिक्स के फादर हैं, है ना, नींव रखने वाले वही हैं। तो फादर ऑफ जेनेटिक्स आपसे पूछा जाएगा कौन है, तो वो कौन है, ग्रेगर जॉन मेंडल, ठीक है। और मेंडल ने किस पर काम किया था, इन्होंने इनहेरिटेंस पर काम किया था कि एक पीढ़ी से दूसरे पीढ़ी में, एक जनरेशन से दूसरे जनरेशन में कैरेक्टर का ट्रांसफर कैसे होता है। ओके, इनका पूरा नाम ग्रेगर जॉन मेंडल। तो ये हमने स्टोरी देखी ग्रेगर जॉन मेंडल की, काफ़ी इंटरेस्टिंग और काफ़ी दुखदाई स्टोरी था इनका, ठीक है, क्योंकि इनको अपने काम का पूरा श्रेय इनके जीते जी नहीं मिला था। अब कुछ जेनेटिक्स जब हम पढ़ने जाएंगे, है ना, इनके रूल्स को जब हम पढ़ेंगे, इनके नियमों को पढ़ेंगे, इन्होंने क्या एक्सपेरिमेंट किया था, वो सब जब चीज़ें जब हम जानेंगे तो उसमें हमको बहुत सारे छोटे छोटे टर्म्स मिलेंगे। जैसे आप मैथ्स का चैप्टर पढ़ने जाते हैं तो आपको उसमें बहुत सारे स्टार्टिंग में फॉर्मूले मिलते हैं, तो सबसे पहले आपको क्वेश्चन सॉल्व करने से पहले फॉर्मूला आना चाहिए, फॉर्मूला आएगा तभी क्वेश्चन फटाफट फटाफट सॉल्व हो सकेगा, ठीक है। बिल्कुल उसी तरीके से जेनेटिक्स के भी हमको कुछ टर्म्स को जानना जरूरी है। यदि हम उन टर्म्स को जान जाते हैं तो इसमें स्टडी आगे हम जो भी करते जाएंगे स्टडी, तो वहां पर हमको बिल्कुल भी परेशानी नहीं आएगी, ठीक है। तो इसमें कुछ General terms of genetics यहाँ पर दिए गए हैं। इसमें पहला है कैरेक्टर्स and traits. Characters और ट्रेट्स दोनों में क्या अंतर है? बार बार आप देखेंगे कि वर्ड इस्तेमाल किया जाएगा कि ये कैरेक्टर और ये ट्रेट्स, ठीक है। तो कैरेक्टर और ट्रेट्स क्या दोनों एक ही चीजें हैं या दोनों डिफरेंट हैं, ठीक है। तो अब मैं आपको बताती हूँ दोनों में एग्जैक्टली माइनर डिफरेंस क्या है। कैरेक्टर क्या होता है, जैसे पहले एक एग्जांपल देख लीजिए, जैसे आंख है ना, आंखों का होना, शरीर में आंखों का होना ये कैरेक्टर है, लेकिन आंखें किस प्रकार की हैं, अब आंखें कई प्रकार की हो सकती हैं, ठीक है। तो आंखों का होना ये एक कैरेक्टर है, ओके। अब आंखें किस तरीके की हैं, आंखें किस कलर की हैं, तो आंखें ब्लू कलर की भी हो सकती हैं, ब्राउन की भी हो सकती हैं और ब्लैक कलर की भी हो सकती हैं, ठीक है। तो आंखें ब्लू हैं, ब्राउन है या ब्लैक है, तो आंखों को, आईज को हमने मान लिया कि ये क्या है, आईज को माना नहीं, आईज क्या है, कैरेक्टर हो गया। तो इसके कितने फॉर्म आपको दिखाई दे रहे हैं, इसके तीन रूप दिखाई दे रहे हैं, ठीक है, कि उसकी आंखें नीली हैं, उसकी आंखें भूरी हैं और उसकी आंखें काली हैं, ठीक है। तो ये जो तीन हुआ इसको हम क्या बोलेंगे, इसको बोलेंगे ट्रेट, ठीक है। एग्जैक्टली आप समझ रहे हैं कि ट्रेट और कैरेक्टर क्या होता है, है ना। एक कोई भी कैरेक्टर है, कोई एक मेन है, वो उसके इतने रूप हो सकते हैं, तो उसके इतने रूप जो होंगे वो क्या कहलाएगा, ट्रेट कहलाएगा। और एक जो मेन है वो क्या कहलाएगा, वो कैरेक्टर कहलाएगा। जैसे दूसरा एग्जाम्पल प्लांट का लेंथ है ना, अब पौधे की लंबाई है ना, तो लंबाई पौधे की कितनी होगी, लंबाई उसकी जो है ये एक कैरेक्टर है, लेकिन अब कितना लंबा होगा, वो टॉल होगा, लंबा होगा या छोटा होगा, ठीक है, ये क्या है उसका। अब लेंथ की बात करें तो लेंथ क्या है, ये तो कैरेक्टर हो गया। अब कितना लंबा होगा, ठीक है ना, लंबा होगा या छोटा होगा, ये क्या हो जाएगा, इसके दो रूप हो सकते हैं, है ना। पौधे की लंबाई की बात करेंगे तो दो तरीके का लंबाई हो सकता है, एक छोटा हो सकता है, एक बड़ा हो सकता है, ठीक है। तो जो छोटा और बड़ा ये जो दो रूप दिखाई दे रहा है ये क्या कहलाएगा, ट्रेट्स कहलाएगा, ठीक है। कोई भी एक कैरेक्टर, जैसे हमारे शरीर में बहुत सारे कैरेक्टर होते हैं, जैसे कि बाल, ठीक है, तो बाल का होना ये क्या है, कैरेक्टर है, लेकिन बाल किस तरीके का है, स्ट्रेट है या फिर हेयर हमारा स्ट्रेट है या करली है, है ना। तो अब इसके दो रूप हो गए, है ना, स्ट्रेट और करली, तो ये दो रूप क्या कहलाएंगे, ये इसके ट्रेट्स कहलाएंगे, ओके। आप कहते हैं नाक, है ना, तो नाक जो है ये क्या हुआ, नोज एक कैरेक्टर हो गया। अब नोज के कितने रूप हो सकते हैं, चिपटा नाक हो सकता है, ठीक है, ऐसे हो सकता है, नुकीला हो सकता है, मतलब कई तरीके का नाक हो सकता है, ठीक है। तो नोज के जो ये कई फॉर्म है ये क्या कहलाएंगे, उसके ट्रेट्स कहलाएंगे। तो कैरेक्टर और ट्रेट्स में क्या डिफरेंस होता है। I hope कि आपको समझ में आ गया, ठीक है। तो ये है कैरेक्टर और ये ट्रेट्स, बार बार बात किया जाएगा कैरेक्टर और ट्रेट्स का। अब नेक्स्ट है टाइप्स ऑफ ट्रेट्स। ट्रेट्स जो होते हैं ये कितने तरीके के होते हैं? तो ट्रेट्स दो तरीके के होते हैं, एक होता है इनहेरिटेड ट्रेट्स और दूसरा होता है एक्वायर्ड ट्रेट, ठीक है। इनहेरिटेड ट्रेट क्या होता है? ऐसा ट्रेट, ठीक है, या कैरेक्टर का ही वो रूप है, ऐसा ट्रेट जो कि एक जनरेशन से दूसरे जनरेशन में पहुंचता है, ठीक है। जैसे कि बाल, हेयर की हम बात करें तो अगर बाल मेरे घुंघराले हैं, कर्ली हेयर हैं, और मेरे पीछे अब मैं अपने मदर को देखती हूँ तो मेरे मदर के हेयर भी कर्ली हैं, ठीक है। तो पेरेंटल जनरेशन से उनके कैरेक्टर मेरे अंदर आ गया, उनका ट्रेट बाल का कर्ली होना, ये ट्रेट उनसे मुझे मिला है, ठीक है। तो ये क्या हो जाएगा, ये कैरेक्टर ट्रांसफर हो रहा है एक जनरेशन से दूसरे जनरेशन में, ठीक है। तो हम बोलेंगे कि ये ट्रेट क्या है, इनहेरिटेड ट्रेट है, ठीक है। तो ट्रेट क्या होता है, इनहेरिटेड ट्रेट होता है, ठीक है ना। ये इसका एक प्रकार है ट्रेट का, जो भी वहां से पेरेंट्स से जो भी ट्रांसफर हो रहे हैं कैरेक्टर बच्चों में, ठीक है ना, ऑफस्प्रिंग में, तो उनको हम क्या बोलते हैं, इनहेरिटेड ट्रेट। ये ऐसे ट्रेट हैं जो एक जनरेशन से दूसरे जनरेशन में जा रहे हैं। दूसरा होता है एक्वायर्ड ट्रेट। एक्वायर्ड ट्रेट वो होता है जो एक जनरेशन से दूसरे जनरेशन में नहीं जाता है। जैसे कि कुछ भी है ना, एक जैसे मान लो रास्ते में जा रहे हैं और एक्सीडेंट हो गया, एक्सीडेंट में किसी ने अपना पैर खो दिया, ठीक है, तो वो बिना पैर के, एक पैर से वो अपनी पूरी लाइफ सर्वाइव करता है, लेकिन क्या ये कैरेक्टर उसकी संतानों में जाएगा? क्या उसके संतानें भी ऐसा होगा कि नेक्स्ट जनरेशन जो होगा उसके भी पैर नहीं होंगे? ऐसा नहीं होगा, ठीक है। तो ये एक्वायर्ड ट्रेट्स कहलाएगा, ठीक है ना। उसका भी एक कैरेक्टर ये हुआ, उसके पास एक नया कैरेक्टर ये आया, बट ये कैरेक्टर नेक्स्ट जनरेशन में ट्रांसफर नहीं हुआ, तो ये क्या कहलाएगा, एक्वायर्ड ट्रेट, ठीक है। तो types of trait two types के होते हैं, इनहेरिटेड और एक्वायर्ड। नेक्स्ट है dominant trait and recessive trait. आप ये जो कैरेक्टर है, जो ट्रेट है, ये भी दो तरीके का होता है, ठीक है। दो और हम देख रहे हैं इसके टाइप्स, एक होता है डोमिनेंट और एक होता है रिसेसिव। और डोमिनेंट और रिसेसिव का बहुत ही उम्दा गेम है इस पूरे चैप्टर में, ठीक है। तो ये टॉपिक हमको जानना बहुत जरूरी है, डोमिनेंट और रिसेसिव। तो डोमिनेंट और रिसेसिव को समझने के लिए आपको मैं सीरियल बताती हूँ, डोरेमोन। डोरेमोन सीरियल में एक होता है सुनियो और दूसरा कौन होता है, एक होता है सुनियो और दूसरा होता है जियान, ठीक है। तो जियान क्या है, काफ़ी बहादुर है, तो मतलब स्ट्रांग है वो, है ना, पहलवान टाइप है। तो जियान के साथ जब सुनियो रहता है तो जियान क्या है, बहुत स्ट्रांग है, तो सुनियो उसके सामने जब उसके साथ रहता है तो जो चीज़ जियान कहेगा सुनियो को वही काम करना पड़ता है, क्योंकि सुनियो डरा डरा सा रहता है ना। अगर जियान कहता है कि तुमको मेरा गाना सुनना पड़ेगा तो सुनियो को उसका गाना सुनना ही पड़ेगा, ठीक है, चाहे उसको पसंद आए या नहीं आए। तो यानी कि हर जगह जब जियान और सुनियो पेयर में है, ठीक है, दोनों एक साथ चल रहे हैं, जोड़े में है, लेकिन हर जगह जियान अपने आप को एक्सप्रेस कर रहा है, ठीक है, कहीं भी जाता है तो जियान की बात माननी पड़ेगी और सुनियो जो है वो दुबा ऐसे बिल्कुल रहता है, ठीक है। तो जो अपने आप को एक्सप्रेस कर रहा है वो कहलाता है डोमिनेंट, ठीक है, और जो एक्सप्रेस नहीं कर रहा है, डोमिनेंट के सामने जो छुपा हुआ है वो होता है रिसेसिव, ठीक है। तो डोरेमोन में अगर डोमिनेंट देखा जाए तो कौन है, जियान डोमिनेंट है और सुनियो जो है वो क्या है, रिसेसिव कैरेक्टर है। जैसे कि अब हम प्लांट की बात करें, ठीक है, तो एक पौधा है जिसके अंदर मतलब टॉल प्लांट है, एक तो टॉल प्लांट है और दूसरा प्लांट क्या है, ड्वार्फ है, ठीक है। तो टॉल वाले के अंदर ये जिन है, ठीक है, मतलब उसको टॉल कैरेक्टर देने वाला कि ये पौधा लंबा होगा, ये उसको कैरेक्टर देने के लिए उसके पास जिन है, ठीक है। जिन क्या होता है ये भी अभी हम और अच्छी तरीके से स्टडी करेंगे। तो टॉल प्लांट का ये कैरेक्टर उसको कौन दे रहा है, उसके शरीर को लंबा किसने किया, ठीक है। तो उसके पास एक जिन है कैपिटल टी कैपिटल टी, ठीक है। और एक जो पौधा छोटा है तो उसको छोटा किसने रखा, तो उसके पास एक जिन है जिसको हम बोलते हैं स्मॉल टी स्मॉल टी, ठीक है। तो ये एक जिन या ये एलील है, पेयर में है, ठीक है, ये एक एलील है और दूसरा ये एलील है। आप देखिए अब अगर हम दोनों को मिक्स कर दें, यहाँ से हमने एक कैपिटल टी ले लिया, यहाँ से स्मॉल टी ले लिया और हमने एक ये नया एलील बना दिया। एलील का मतलब होता है जोड़े का, है ना, मतलब यहाँ पर जोड़े के क्रोमोसोम है, पेयर बना करके, क्रोमोसोम हमेशा पेयर बना करके रहते हैं। यही बात मैंने आपको बोला कि जियान और सुनियो दोनों साथ साथ हैं, ठीक है ना, दोनों क्या कर रहे हैं, पेयर में रह रहे हैं। यहाँ पर भी ये दोनों पेयर में है, यहाँ भी पेयर में आपको दिखाई दे रहा है, और इसमें से एक इसमें से एक लेकर के हमने भी एक नया पेयर बना दिया, ठीक है। अब ये जो पेयर है, ठीक है, इसमें एक कैपिटल टी है और दूसरा क्या है, स्मॉल टी है। अब कैपिटल टी क्या है, कैपिटल टी है जियान और स्मॉल टी क्या है, ये है सुनियो, ठीक है। अब यहाँ पर कैपिटल टी जब स्मॉल टी के साथ है तो क्या स्मॉल टी अपने कैरेक्टर को शो करेगा, एक्सप्रेस करेगा? नहीं, हमेशा अपने कैरेक्टर को कौन एक्सप्रेस करेगा, कैपिटल टी, ठीक है, क्योंकि जियान अगर है तो उसी का कहना मानना पड़ेगा, जो वो कहना चाहेगा वही होगा, ठीक है। तो वो अपने कैरेक्टर को एक्सप्रेस करेगा, है ना। तो जब कैपिटल टी अपने कैरेक्टर को एक्सप्रेस करेगा तो पौधा हमारा ये कैसा दिखाई देगा, ये पौधा हमको दिखाई देगा टॉल, ठीक है। जबकि इसमें ये ड्वार्फ वाला जिन है, लेकिन चूंकि वो उसके सामने है, है ना, वो उसके सामने है तो वो छुपा रहेगा, वो अपने कैरेक्टर को शो नहीं कर सकता। तो जो अपने कैरेक्टर को शो करता है वो डोमिनेंट ट्रेट कहलाता है, जो कैरेक्टर को शो नहीं करता है डोमिनेंट के सामने वो रिसेसिव कहलाता है। अकेले अगर है तो ये बिल्कुल शो करेगा, है ना, अगर अकेले है ये, इसके पास कोई डोमिनेंट नहीं है ना, इसके साथ कोई डोमिनेंट नहीं है। अगर सुनियो अकेले रहता है किसी दूसरे के साथ, ठीक है, तो वहां पर वो अपने मन मर्जी करेगा, ठीक है ना, अपने अपने हिसाब से करता है, अपने आप को एक्सप्रेस करता है, क्योंकि उसके सामने जियान नहीं है, ठीक है। तो अगर ये अकेले रहते हैं रिसेसिव कैरेक्टर तो अपने आप को एक्सप्रेस करेंगे, बट रिसेसिव कैरेक्टर यदि डोमिनेंट के सामने आ जाता है तो फिर डोमिनेंट वाला ही अपने कैरेक्टर को एक्सप्रेस करता है, ठीक है। तो डोमिनेंट ट्रेट और रिसेसिव ट्रेट समझ में आ गया आपको।
अब दूसरा इसी तरीके से एक फ्लावर का एग्जाम्पल ले लेते हैं। जैसे कि फ्लावर है, एक रेड फ्लावर है, ठीक है, और एक व्हाइट फ्लावर है। रेड फ्लावर जो है ये डोमिनेंट कैरेक्टर है और व्हाइट फ्लावर जो है ये रिसेसिव कैरेक्टर है। आपको लगेगा कि कैसे पता कि ये डोमिनेंट है और ये रिसेसिव है, तो पता ऐसे हुआ कि जब हमने रेड फ्लावर वाले प्लांट और व्हाइट फ्लावर वाले प्लांट के बीच में जब हमने हाइब्रिडाइजेशन कराया, जब हमने क्रॉस कराया, तो हमने देखा कि फर्स्ट जनरेशन में सारे के सारे जितने भी फूल थे सबके सब रेड हो गए, ठीक है। वो क्या मैं बोल रही हूँ ये इस चैप्टर में आगे और हम अच्छी तरीके से समझेंगे, ठीक है। तो सारे के सारे रेड हो गए, है ना, रेड हो गए, तो व्हाइट वाला कहाँ गया, है ना। तो यानी कि कैरेक्टर कौन सा एक्सप्रेस हो रहा है, कैरेक्टर एक्सप्रेस हो रहा है रेड, यानी कि रेड कलर क्या है, डोमिनेंट है, ठीक है। रेड के सामने रिसेसिव की हिम्मत नहीं हो रही है कि वो अपने कैरेक्टर को शो कर सके, यानी कि रिसेसिव अपना व्हाइट कैरेक्टर शो नहीं कर सकता। सारे के सारे फ्लावर जो होंगे वो कैसे होंगे, रेड हो गए। तो रेड कलर यहाँ पे क्या है, डोमिनेंट, और व्हाइट कलर क्या है, रिसेसिव। और पूरे इस जेनेटिक्स में जो हम डोमिनेंट कैरेक्टर को शो करेंगे कैपिटल लेटर से और रिसेसिव कैरेक्टर को शो करेंगे स्मॉल लेटर से, ठीक है। ये कैपिटल लेटर से शो करना, स्मॉल लेटर से शो करना, ये सारी चीजें इन मेंडल ने ही ये सारी चीजें इस तरीके से बताया, ठीक है। अब देखिए इनका स्टार्ट हो गया है ना, इन्होंने अपना मैथमेटिकल टर्म इस्तेमाल किया था, मैथमेटिकल मेथड इस्तेमाल किया था, इस वजह से चीजों को फॉर्मूले के तौर पर बताने की कोशिश कर रहे हैं, समझाने की कोशिश कर रहे हैं, ताकि बात को आसानी से कम बोलना और ज़्यादा समझाना ऐसा कर सके। तो इस वजह से इन्होंने ये देना शुरू किया फॉर्मूले के तौर पर, है ना, कि हम डोमिनेंट कैरेक्टर को आप समझ लीजिए कैपिटल टी कैपिटल टी और रिसेसिव को आप समझ लीजिए स्मॉल लेटर, ठीक है। तो कोई भी अगर ट्रेट आता है तो उसके लिए डोमिनेंट ट्रेट अगर ट्रेट है, ठीक है, तो उसका डोमिनेंट ट्रेट जो होगा उसको हम कैपिटल लेटर से शो करेंगे और रिसेसिव ट्रेट जो होगा उसको हम स्मॉल लेटर से शो करेंगे, ठीक है। तो बच्चों आज हमने यहां तक सीख लिया। अभी जो हमारा ये जनरल टर्म है ये खत्म नहीं हुआ है, इसमें बहुत सारी चीजें और हैं। ये हम क्या सीख रहे हैं, चैप्टर से कोई के क्वेश्चंस लगाने से पहले उसके फॉर्मूले सीख रहे हैं, ठीक है। तो पूरे चैप्टर में इन चीजों का आप देखेंगे कि बार बार ये चीजें आएंगी, बार बार डोमिनेंट कैरेक्टर आएगा, बार बार रिसेसिव कैरेक्टर आएगा। तो ये बातें हमको पता होनी चाहिए कि डोमिनेंट क्या होता है, रिसेसिव क्या होता है। इसलिए यहाँ पर सबसे पहले हम ये जनरल टर्म स्टडी करेंगे। अभी इसको आगे और कंटिन्यू करेंगे। तो बच्चों आज के लिए इतना ही, स्टडी करते रहिए। ओके।